Jharkhand में एकमात्र संवैधानिक आयोग Jharkhand राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग कार्य कर रहा है। इसकी अध्यक्ष हैं डॉक्टर काजल यादव और अन्य सदस्यों में रूचि कुजूर, आभा वीरेंद्र अकिंचन और अन्य हैं। आयोग की सदस्य कुछ ऐसा कार्यकलाप कर रहे हैं जिससे न सिर्फ आयोग की बदनामी हो रही है बल्कि सरकार की भी बदनामी हो रही है। आयोग के जो सदस्य हैं बिना किसी अनुमति के निजी स्कूल से लेकर सरकारी स्कूलों के भ्रमण में चले जाते हैं। इसको लेकर न सिर्फ सरकार की किरकिरी हो रही है बल्कि आयोग के अध्यक्ष भी परेशानी में हैं। हाल ही में आयोग की सदस्य डॉक्टर आभा वीरेंद्र अकिंचन और रूचि कुजूर राज्य के सबसे प्रतिष्ठित विद्यालय यानी नेतरहाट आवासीय विद्यालय पहुंची और वहां जाकर निरीक्षण किया। यहां तक कि ये दोनों प्रिंसिपल की जो कुर्सी है उसमें जाकर बैठ गई, वहां पे मीटिंग किया और यह पूछे जाने पर बताया गया कि वह आवासीय विद्यालय में हुई मारपीट की जांच करने के लिए आई हैं, जबकि इस मामले का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। अब उस वीडियो को डिलीट कर दिया गया है। इस पूरे प्रकरण पर राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष काजल यादव ने दोनों सदस्यों को शोकॉज किया है कि वे किसकी अनुमति से ऐसे प्रतिष्ठित स्कूल यानी नेतरहाट विद्यालय में निरीक्षण करने गए थे, उसकी पूरी जवाबदेही और रिपोर्ट वो तत्काल पेश करें। उन्होंने यह कहा है कि इस तरह की गतिविधियों से आयोग की छवि धूमिल हो रही है और सदस्यों को इस बात का ख्याल रखना चाहिए। वैसे भी कई मामलों में आयोग की छवि धूमिल होती रही है। उन्होंने कहा है कि राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग की जो नियमावली है उसके जो रूल्स बनाए गए हैं यानी नियमावली की रूल 16 में यह कहा गया है कि मुख्यालय से बाहर जाने के पहले अध्यक्ष का अनुमोदन लिया जाना, अप्रूवल लिया जाना बहुत ज़रूरी है। और जब किसी संगीन मामले पर ऐसी शिकायतें मिलेंगी तो अध्यक्ष द्वारा दो सदस्यीय खंडपीठ का गठन किया जाता है। और जिस डॉक्टर आभा वीरेंद्र अकिंचन और रूचि कुजूर के बारे में बताया जा रहा है, उन्होंने बिना किसी अनुमोदन के नेतरहाट आवासीय विद्यालय का दौरा किया और वहां पे जांच पड़ताल की। यह नियमावली के विरुद्ध है। ऐसे में उन्होंने दोनों से जवाब तलब किया है। अब देखना यह है कि आभा अकिंचन और रूचि कुजूर जो झामुमो की नेत्री भी बताई जाती हैं, ये क्या, क्या जवाब देती हैं और इन पर क्या कार्रवाई होगी। नमस्कार, जोहार।